Hello everyone, welcome to Priti Nursing Center. आज हम GNM second year medical surgical nursing one subject से कुछ exam पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं कुछ टर्म्स के साथ, जैसे Diuretics. Diuretics एक मेडिसिन है, एक ड्रग्स, एक ड्रग का क्लास है जो तब दिया जाता है जब किसी पेशेंट की बॉडी से यूरिन का जो आउटफ्लो है, मतलब अगर किसी कारणवश किसी कोई भी पेशेंट है उनका यूरिन आउटपुट अच्छा नहीं आ रहा है, यूरिन फ्लो जितनी आनी चाहिए उतनी नहीं आ रही है, तो उनकी बॉडी में यूरिन का फ्लो बढ़ाने के लिए हम डायूरेटिक ड्रग एडमिनिस्टर करते हैं, जिसकी वजह से फिर यूरिन का फ्लो बढ़ने लग जाता है। नेक्स्ट है Expectorant. Expectorant वो मेडिसिन्स हैं जो ऐसे पेशेंट्स को दिए जाते हैं जिनके लंग्स में फ्लड या पस या स्पुटम भरा रहता है और जो कफ करके बाहर नहीं आ पा रहा है। तो अगर कफ करने में अपने आप से ये सारी गंदगी, ये म्यूकस, ये जो स्पुटम है, ये अगर बाहर नहीं आ रहा है तो आप Expectorant देते हैं। पेशेंट को ज़्यादातर Expectorant सिरप के तौर पर दिया जाता है। जब ये सिरप पेशेंट को देते हैं तो कुछ टाइम बाद उन्हें खांसी होती है, जब तो अपने आप ये सारी चीज़ें जो लंग्स में या उसके रास्ते में कहीं पर भी टिश्यूज में अगर फंसे हुए होते हैं तो वो बाहर आ जाते हैं बॉडी से, तो उस मेडिसिन को हम कहते हैं Expectorant. लंग्स के अंदर से गंदगी बाहर आना स्पुटम के फॉर्म में। ओके, तो यहाँ पे कुछ टॉपिक्स के साथ कोशिश की गई है कि आपको exam पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट टॉपिक्स समझाया जा सके। Thank you.